हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं आप सभी स्टूडेंट्स बहुत अच्छे होंगे और अपने घर पर स्टडी भी कर रहे होंगे। तो बच्चों, मैं हूं Tanveer sir, Adarsh mission high school से। Welcome to my channel study with Tanveer sir. तो बच्चों, आज हम इस वीडियो के अंदर class tenth subject social science यानी सामाजिक विज्ञान का पार्ट अठारह मूल्य वृद्धि और ग्राहक जागृति के विषय में बच्चों हम पार्ट वन देख चुके हैं। अब पार्ट टू के अंदर ग्राहक जागृति, जिससे मैं पार्ट वन में थोड़ा बहुत पढ़ लिया था, अब आगे हम इसके नेक्स्ट जो है वो रीड करने वाले हैं। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। ग्राहक जो वस्तु, सेवा, माल, वित्त या उसके बदले में खरीदे वह निश्चित गुणवत्ता, वजन और उचित मूल्य पर प्राप्त हो, ऐसी व्यवस्था को ग्राहक सुरक्षा कहते हैं। तो ये बच्चों एक डेफिनेशन ही आपको याद कर लेनी है। ग्राहक सुरक्षा या ग्राहक जागृति का अभियान है, यानी ग्राहक की जो सुरक्षा जो है वो ग्राहक का क्या है, जागृति का अभियान है। ग्राहक जागृति के संबंध में अमेरिका में रल्फना डरे ने ग्राहकवाद को आंदोलन शुरू किया, इसलिए वे ग्राहक आंदोलन के जन्मदाता कहलाए। अब कह सक सवाल आपको आ सकता है कि ग्राहक आंदोलन के जन्मदाता किसे कहा जाता है, तो यहाँ पे कह सकते हैं आप अमेरिका में रल्फना डरे को, अमेरिका के जो रल्फना डरे हैं उसे ग्राहक आंदोलन का जन्मदाता कहा जाता है। क्यों? क्योंकि उन्होंने ग्राहकवाद का आंदोलन शुरू किया था। ठीक है, किसके संबंध में? तो ग्राहक जागृति के संबंध में। अगला दिया है ग्राहक का विविध प्रकार से होने वाला शोषण। ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है, किस किस प्रकार से ग्राहक का शोषण होता है वो हमें यहाँ देखने मिलेगा। उत्पादकों, व्यापारियों द्वारा ग्राहक का विविध प्रकार से शोषण होता है, जो निम्न अनुसार है। ग्राहक को पैकिंग पर लिखे लिखे से कम वजन देकर हल्की कमीयुक्त एवं नकली वस्तु, माल या सेवा देकर छपी हुई कीमत से अधिक कीमत वसूल कर ग्राहक के स्वास्थ्य को हानि, ऐसी मिलावटी वस्तुओं की बिक्री करके, साथ ही बिक्री के बाद असंतोषजनक सेवाएं, निर्धारित शर्तें मापदंड के अनुसार निर्माण कार्य, चीज वस्तु और सेवाओं की पूर्ति न करके बैंक, बीमा, टेलीफोन, डॉक्टरी सेवा, सेवा में लापरवाही युक्त व्यवहार, ग्राहक के साथ दुर्व्यवहार या मानहानि, ऐसा विक्रेता या व्यापारी के द्वारा हो, लुभाने भ्रामक विज्ञापनों के द्वारा वस्तुओं की सही पसंद की ग्राहक के साथ धोखाधड़ी होने के कारण भ्रष्ट विक्रय कला द्वारा वस्तु का विक्रय जिससे ग्राहकों को शारीरिक मानसिक नुकसान भोगना पड़े, इस प्रकार की नकली माल सामान बेचकर एवं कृत्रिम कमी उपयोग करके अपूर्ण जानकारी देकर ग्राहक का शोषण होता है। अगला एक बहुत ही अच्छा बच्चों इंपॉर्टेंट टॉपिक तुम्हें दिया गया, ग्राहक शोषण का कारण क्या होता है, जिम्मेदार। ठीक है, तो सबसे पहला देखो होता है ग्राहक स्वयं जवाबदार होता है उसका, क्योंकि जाहिर सी बात है कोई भी वस्तु ग्राहक जब खरीदने जाएगा तो उसको जिम्मेदार तो वो खुद होगा, दुकानदार बोलेगा आपको जो लेना हो ले लो, ठीक है, वो तो अपना माल बेचना ही चाहेगा।
अज्ञानता, जागृति का अभाव, निरक्षरता, संगठित होकर विरोध प्रदर्शित करने की वृत्ति का अभाव, नुकसान या शोषण के विरुद्ध कानूनी लड़ाई करने की तैयारी और वृत्ति का अभाव, उससे संबंधित उचित कार्य उचित जानकारी का अभाव के कारण व्यापारी, उत्पादक, नियोजकों के द्वारा ग्राहकों का विविध प्रकार से शोषण करके उनका अनुचित लाभ उठाया जाता है। नंबर टू, मर्यादित जानकारी। पूंजीवादी अर्थतंत्र में उपभोक्तावादी सोच रखने वाले निर्माता और विक्रेता किसी भी चीज, वस्तु या सेवा की जितनी चाहे उतनी प्रमाण में उत्पादन और विक्रेता करने के लिए स्वतंत्र हैं। उसके माप, उसके उत्पादन के मापदंडों, मूल्य और गुणवत्ता के नियमन नियमन के संबंध में कोई विशेष नियम नहीं है और जहाँ है वहाँ सख्त नियमों का पालन नहीं होता। ऐसी परिस्थिति में ग्राहक को चीज वस्तु के उपयोग संबंधी सही जानकारी, सूचना, ज्ञान का अभाव, वस्तु की उपभोग संबंधी सही प्रशिक्षण न मिलने के कारण गुणवत्ता के रखरखाव और उपयोग के तरीके और बिक्री के बाद की सेवाएँ, वारंटी, गारंटी जैसी जानकारी अर्थघटन के संबंध में खरीदी के समय ग्राहक को पूर्ण जानकारी नहीं दी जाती है। इस प्रकार मर्यादित जानकारी मिलने के कारण ग्राहक सही खरीद ग्राहक सही खरीदी में समझदारी के अभाव से भूल कर बैठता है। तीसरा हमें दिया अमर्यादित आपूर्ति। जब वस्तु सेवा की मांग के सामने पर्याप्त मात्रा में उसकी आपूर्ति नहीं होती तब कृत्रिम कमी सर्जित होती है। इस प्रकार व्यापारी उत्पादकों द्वारा संग्रहखोरी, सट्टा बाजी, धोखा बाजी या प्राकृतिक आपदा जैसे कारणों से कमी उत्पन्न होती है। ग्राहक से ऐसी परिस्थितियों में अधिक मूल्य वसूल करके अनुचित लाभ उठाया जाता है, जैसा कि लॉकडाउन के समय उठाया गया सेम वो अमर्यादित आपूर्ति है। इस प्रकार बाजार में वस्तु की अपर्याप्त आपूर्ति भी ग्राहक शोषण का कारण बनती है। जैसे कि मार्केट में खाने वाले ज़्यादा लोग हैं गेहूँ चावल, लेकिन मार्केट में अगर कमी आ जाती है किसी आपदा कारण की वजह से, तो वो चावल का दुकानदार भाव बढ़ा के ज़्यादा भाव लिए जा लेते हैं ग्राहक से। तो ये क्या होता है, इस प्रकार भी उनका शोषण होता है ग्राहक का। चौथा दिया है मर्यादित स्पर्धा। जब कोई एक ही उत्पाद उत्पादक उत्पादक समूह किसी वस्तु या सेवा के उत्पादन में वितरण में एकाधिकार रखता हो, मतलब कोई सिर्फ एक ही इंसान, जैसे यहाँ कोई मान लीजिए तेल कोई बेचता है तो एक डिस्ट्रीब्यूटर कंपनी ने रखा होगा अपना, कि वो डिस्ट्रीब्यूटर सारे दुकानदार होंगे उनको सप्लाई करता होगा। तब उत्पादक ऐसी मर्यादित या एकाधिकार वाले बाजार में अन्य विकल्पों के अभाव से ग्राहक का विविध प्रकार से शोषण करता है, तो कमी युक्त सेवा और हल्का माल सामान का विक्रय करता है, तो उसके अंदर मर्यादित स्पर्धा आता है। तो जैसा मैंने आपको बताया, कोई एक डिस्ट्रीब्यूटर जो है, ठीक है, मान लीजिए मार्केट के अंदर तेल खत्म हो गया, सिर्फ उसी डिस्ट्रीब्यूटर के पास भंडार है तेल का, तो वो उसका अधिक दाम लेता हो, तो ये मर्यादित स्पर्धा कहलाएगा और सभी लोगों को वही चीज़ की ज़रूरत हो।
अगला दिया ग्राहक सुरक्षा क्षेत्र, ग्राहक जागृति। ग्राहकों के विविध प्रकार से होने वाले शोषण को रोकने और ग्राहकों के अधिकार हितों की रक्षा करने तथा उन्हें शारीरिक, मानसिक, आर्थिक क्षेत्र में सुरक्षा प्रदान करने की आवश्यकता उत्पन्न हुई है। सर्वप्रथम भारत में ग्राहकों के रक्षण के संबंध में कौटिल्य के अर्थशास्त्र में उद्योगों, व्यापार के द्वारा ग्राहकों के साथ किए जाने वाले दुर्व्यवहार और शोषण का उल्लेख है, जिससे मापतौल और मिलावट या बनावटी जैसे आपराधिक व्यवहार की पद्धतियों के बदले दंड देने की व्यवस्था उल्लेख मतलब उसका उल्लेख किया गया है। अमेरिकन राष्ट्रपति जॉन फ्रैंकलिन कैनेडी ने अमेरिका के संसद में 15 मार्च उन्नीस सौ बासठ के दिन ग्राहकों को चार अधिकार दिए गए और ग्राहकों के मंतव्यों को सुना नहीं जाता, इसके लिए व्यथा भी प्रकट की थी। कंज्यूमर्स इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय संग संगठन ने तारीख 15 मार्च उन्नीस सौ तिरासी के दिन ग्राहकों के चार अधिकारों को दर्शाए, दर्शाते हुए घोषणा की थी, जिसके कारण विश्व में प्रत्येक वर्ष 15 मार्च को विश्व ग्राहक अधिकार दिवस यानी वर्ल्ड कस्टमर राइट्स डे मनाया जाता है। इसके बाद संयुक्त राष्ट्र संघ यानी यूनो ने अपनी तारीख 16 अप्रैल 1985 की सभा में United Nations Guidelines for Consumers Protection के कानून में ग्राहकों के मूलभूत आठ अधिकार घोषित किए और उनके अनुसार विश्व के देशों में देशों के लिए विश्व के देशों से अपने देश के ग्राहकों के अधिकार और उनके हितों के संरक्षण के लिए प्रभावी कानूनी ढांचा बनाने की सिफारिश की। उनके अनुसार भारतीय संसद में राष्ट्रीय ग्राहक सुरक्षा अधिनियम 1986 बनाया गया, जिसे राष्ट्रपति ने 24 दिसंबर 1986 के दिन हस्ताक्षर करके मंजूरी प्रदान की, जिसके कारण भारत में प्रत्येक वर्ष तारीख 24 दिसंबर को राष्ट्रीय ग्राहक अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है, जो अभी कुछ ही दिनों में आने वाला है। गुजरात सरकार ने दिनांक 18 फरवरी 1988 के दिन गुजरात ग्राहक सुरक्षा अधिनियम 1988 में लागू किया, जिसके जिसके अनुसार ग्राहक सुरक्षा कानूनी कार्रवाई राज्य में लागू की गई। भारत में ग्राहक सुरक्षा धारा में उन्नीस सौ तिरानवे और 2002 में कुछ महत्वपूर्ण सुधार लागू किए गए और उनके पुराने कानूनों के अनु समय अनुसार परिवर्तन करने की भावना लोगों में उत्पन्न हुई। अब जाहिर सी बात है, जैसे जैसे लोगों का माइंड बढ़ेगा वैसे वैसे जो जो दुकानदार होते हैं वो चोरी करने के तरीके भी बढ़ेंगे। इस तरह ग्राहक को अलग अलग तरीके अधिकार में उसमें सुधार में भी उनके मतलब अधिकारों में सुधार सुधार किया गया, परिवर्तन किया गया समय समय के साथ। ग्राहक सुरक्षा अधिनियम 1986 के अनेक अनेक व्यवस्थाओं में से मुख्य और महत्वपूर्ण व्यवस्था विषय में अब हम जानकारी प्राप्त करेंगे। ग्राहक अधिकार का कानून।
और बच्चों आपको याद रखना है कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन डे कब मनाया जाता है? उन्नीस सौ छियासी को। साथ ही भारत के राष्ट्रपति संसद में ये प्रस्ताव पारित मतलब उन्होंने हस्ताक्षर किया था। अब देखते हैं ग्राहक अधिकार का कानून। भारत में सामाजिक आर्थिक कानून के इतिहास में ग्राहक सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ छियासी एक सीमा चिन्ह के रूप में लोकोपयोगी यानी लोग, लोगों के लिए उपयोगी कानून है। यह ग्राहक के अधिकार और ग्राहक के हितों की रक्षा के संदर्भ में बनाया गया सबसे अधिक प्रगतिशील और सर्वग्राही कानून है, जो निम्नानुसार अनेक व्यवस्थाएं करता है जिनकी जानकारी हम प्राप्त करेंगे। पहला, सेवा संबंधी, ग्राहक सेवा संबंधी। एक, इस कानून के तहत व्यापारी माल या सेवा के संदर्भ में ग्राहक की परिभाषाएं दी गई हैं। माल के संदर्भ में ग्राहक अर्थात जिसे कानून का रक्षण है, इसके लिए नीचे दर्शाए गए किसी भी व्यक्ति, यदि कोई भी व्यक्ति चीज वस्तु या माल सामान सेवा को पैसे देकर अथवा तो एकच के बदले खरीदी करे अथवा वस्तु या सेवा के बदले में कीमत चुकाने की व्यक्ति गारंटी देकर अपने कीमत चुका दे और बाकी रकम चुकाने के वचन देकर यह वस्तु या सेवा प्राप्त करता है, वह व्यक्ति ग्राहक कहलाता है। अथवा हफ्तों में चुकाकर या किराए पर खरीदने की पद्धति, कोई माल सामान कीमत चुकाकर खरीदे अथवा तो सेवा किराए पर रखे अथवा सेवा प्राप्त करे और उस माल सामान को व्यक्ति या उसके कोई भी व्यक्ति उपयोग करे या सेवा का लाभ प्राप्त करे, वह व्यक्ति ग्राहक कहलाता। तो यहाँ पे बच्चों हमने बहुत सारी यहाँ पर डेफिनेशन देख ली ग्राहक किसे कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। परंतु यदि कोई भी व्यक्ति खरीदे गए माल को फिर से बिक्री अर्थात धंधा के वाणिज्य उद्देश्य के लिए एक माल सामान प्राप्त करता हो तो किसी व्यक्तिगत करार के अधीन सेवा प्राप्त की गई हो, ऐसी सेवा का समावेश कानून में नहीं किया गया, वे रक्षण के पात्र नहीं है। मतलब यूज़ केवल यूज़ किया हुआ माल वापस भेजना, तो ये गलत चीज़ है। इस प्रकार इस कानून का उद्देश्य ग्राहकों को उच्च गुणवत्ता युक्त विविध वस्तु या सेवाएं प्राप्त हो एवं ग्राहकों के हितों का रक्षण हो, ये देखना है। इस कानून की व्यवस्था के अनुसार माल या सेवा की गुणवत्ता प्रकार करार के अनुसार प्रचलित कानून के अनुसार सेवा देने की पद्धति के विरुद्ध सेवा में कमी पाई जाए या हल्की लगे या माल सामान गुणवत्ता वाले कमी युक्त हो तो ग्राहक कानून के अधीन शिकायत कर सकता है। नंबर टू, ग्राहकों के अधिकार। बाजार में मिलने वाले वैविध्यपूर्ण अनेक वस्तुओं की जानकारी के अभाव में ग्राहक सही वस्तु की पसंदगी में भूल करता है और अपने द्वारा खर्च किए गए धन का पर्याप्त बदला प्राप्त नहीं कर सकता, जिसका धन व्यर्थ जाता है और स्वयं ठगे जाने पर अफसोस करता है। हल्की गुणवत्ता वाली बनावटी, मिलावटी, नीची गुणवत्ता की खाद्य वस्तुएं खरीदकर अनेक रोगों को आमंत्रण देता है, जिससे स्वास्थ्य को नुकसान होता है। कम तौल माप, मिलावट और बनावटी, ठगी, कीमतों में लूटपाट और भ्रष्टाचार जैसी अनीतियों से समाज का नैतिक स्तर जो है वो गिरता है।
उत्पादक व्यापारी दोनों अपने उत्पादित वस्तुओं के मूल्य संग्रह प्रवृत्ति में एकरूपता, पारदर्शिता रखे, इसके लिए कानून में व्यवस्था की गई है। इन इन व्यवस्थाओं से ग्राहक जागरूक बनता है। वह धोखाधड़ी के विविध तरीके, गलत पद्धतियों के विरुद्ध लड़ाई किस तरह से लड़ सके, उससे संबंधित शिक्षण और विविध उपयोगी जानकारी देने के कई अधिकारों की इस कानून में व्यवस्था की गई है। इन अधिकारों का रक्षण करना ग्राहक जागृति का मुख्य उद्देश्य है। साथ ही कानून के अंतर्गत ग्राहकों को छह अधिकार दिए गए हैं। पहला, सलामती का अधिकार। दूसरा, जानकारी प्राप्त करने का अधिकार। यदि उत्पादक प्रवृत्ति के अंत में चीज, वस्तु या सेवा के ग्राहक के जान का खतरा हो तो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो तो उसके विरुद्ध सुरक्षा प्राप्त करना ग्राहक का अधिकार है। इस अधिकार का भौतिक पर्यावरण की सुरक्षा और जीवन की गुणवत्ता की सलामती प्राप्त करना, यानी सलामती का अधिकार किसी तरह जो प्रोडक्ट खरीदता है उसे उसे जान हानि का नुकसान नहीं होना चाहिए। जानकारी प्राप्त करने का अधिकार। नंबर टू, ग्राहक को चीज वस्तु की गुणवत्ता, जत्था, समझा, क्षमता, शुद्धता, स्तर, उपभोग, कीमत आदि के बातों को जानकारी होनी चाहिए, जिससे वह बाजार में व्यापारी के अयोग्य रीति या भ्रष्ट तरीकों से बच सके। इस जानकारी प्राप्त करने के लिए ग्राहक अधिकार युक्त और जिम्मेदारी पूर्वक व्यवहार करने के लिए प्रेरित होता है। ग्राहक को जानकारी लेबल से, पैकिंग से, सार्वजनिक खबर, मूल्य पत्रों, सरकारी सार्वजनिक खबरों और लेखों से मिलती है। तीसरा पॉइंट है पसंदगी करने का अधिकार। वैविध्यपूर्ण और असंख्य वस्तु प्रतिस्पर्धा गुणवत्ता वाली वस्तुओं में से अधिकतम लाभ मिले, इस तरह अपनी पसंद की वस्तु व सेवा की खरीदी करने का अधिकार है। पसंदगी का अधिकार अर्थात ग्राहक को वस्तु उचित कीमत पर संतोषप्रद सेवा और गुणवत्ता का विश्वास दिलाता है। विविध प्रकार के अनेक वस्तु में से ग्राहक को अपने अधिकार अधिक अनुकूल होने वाली वस्तु पसंद करने की स्वतंत्रता का अधिकार देता है। नंबर फोर, प्रस्तुतिकरण का अधिकार। ग्राहक के अधिकारों, हितों के रक्षण और तथा ग्राहकों की शिकायतों या अधिकारों संबंधी मसले स्तर पर प्रस्तुत करने तथा अंत में उस पर उचित विचार किया जाए, ऐसी व्यवस्था का निर्माण करने और ग्राहकों के कल्याण संबंधी चर्चा करने के लिए ग्राहकों का गैर राजनीतिक बिन धंधा के स्तर पर ग्राहक मंडल की रचना हो और उनके प्रतिनिधियों को स्थल मिले, उनकी प्रस्तुति सुनने की व्यवस्था करने का प्रावधान कानून के अंतर्गत किया गया है। साथ ही पांचवा पॉइंट हमें दिया शिकायत निवारण का अधिकार। अब शिकायत क्या, उसको किस तरह से सॉर्ट आउट करना है, उसका निवारण का अधिकार भी है। इस अधिकार के अधीन ग्राहक को अप्रमाणिक व्यापारी रीति से या लापरवाही से हुए नुकसान या अनैतिक शोषण शोषण अगर होता हो दुकानदार से, तो उसके विरुद्ध शिकायत करके उसका निवारण कर निवारण निवारण ग्राहक के नुकसान के बदले मुआवजा मांगने का अधिकार है। यानी मान लीजिए तबीयत खराब हुई तो उसका मुआवजा ले सकता है, ठीक है, वो सब वापस लेने, वाप, पैसे वापस देने, चार्ज वसूल किए बिना मरम्मत करके देना आदि ऐसी एक या एक से अधिक प्रतिपूरक राहत मांग कर सकता है। ग्राहक प्रतिपूरक मांगे या ना मांगे तो भी राहत प्राप्त करना कानून, कानूनन हकदार है ग्राहक का। अगला पॉइंट देखते हैं, नंबर सिक्स हमें दिया गया है, चलिए उसे भी हम देख लेते हैं। लास्ट पॉइंट दिया गया है, ग्राहक शिक्षण प्राप्त करने का अधिकार। यह अधिकार ग्राहक को जीवन भर जानकर ग्राहक बनाने की सभी जानकारी या ज्ञान, चतुराई, धैर्य, कौशल प्राप्त करने के लिए प्रोत्साहित करता है। ग्राहक की अज्ञानता, ग्राम्य क्षेत्रों में ग्राहकों में उनके अधिकार के प्रति जागृति का अभाव आदि ग्राहक शोषण के जिम्मेदार के कारण हैं। विद्यालयों के पाठ्यक्रमों में स्थान देकर विविध संस्थानों की मीटिंग में ग्राहक शिक्षण संबंधी चर्चा सभा, वार्तालाप, कार्यशालाओं के द्वारा ग्राहक शिक्षण का प्रशिक्षण देकर ग्राहकों की कुशलता बढ़े, ऐसे प्रयत्न किए जाते हैं जिससे बाजार में वह जागरूक ग्राहक के रूप में अच्छी तरह कर्तव्य निभा सके। इसमें ग्राहक शिक्षण सहायक बनता है। अगला पॉइंट देखते हैं पार्ट थ्री के अंदर। तब तक दीजिए Tanveer Sir को इजाज़त बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।